प्रेंट्स, कोविड नाइंटीन के बाद विश्व में एक बहुत बड़ा संकट विश्वास के अभाव का आया है युद्ध ने इस ट्रस्ट डेफिसिट को और गहरा किया है जब हम कोविड को हरा सकते हैं तो हम आपसी विश्वास पर आये इस संकट पर भी विजय प्राप्त कर सकते हैं 21 सदी का यह समय पूरी दुनिया को नई दिशा दिखाने वाला और नई दिशा देने वाला एक महत्वपून समय है मैं अफ्रिकन यूनियन के अद्यक्ष को जी ट्वेंटी के स्थाई सदस्य के रूप में अपना स्थान ग्रहन करने के लिए आमंत्रिक करता हूँ नवस्कार आप देख रहे हैं दर्ष न्यूज मैं हूँ आपके साथ रितेश सर्मा नई दिल्ली में जी ट्वेंटी सम्मिट की सुरवात हो चुकी है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत मंडपम में विदेशी महमानों का स्वागत किया पीएम ने अपने उद्गाटन भासन में मुरक्को भुकंप में मारे गए लोगों को स्रधांज ली दी है उन्होंने कहा है दुख की घड़ी में हम मुरक्को के साथ हैं और लोगों की हर संभव मदद करेंगे जी ट्वेंटी सम्मेलन में अफरिकन यूनियन को जी ट्वेंटी में सामिल कर लिया गया है सम्मेलन के दौरान प्रधान मंत्री मोदी ने इसका प्रस्ताव रखा जिसे सभी सदस्य देशों ने सुईकार कर लिया है सिखर सम्मेलन में अपने सम्मोधन में पीए मोदी ने कहा है कि आप सभी के समर्थन से मैं अफरिकी संग को जी ट्वेंटी में सामिल होने के लिए आमंत्रित करता हूँ इसके बाद विश्व नेताओं की तालियों की गरगराहट के बीच विदेश मंत्री एस जैसंकर ने कुमरो संग के राश्ट्र पती और अफरीकी संग के अध्यक्ष अजाली आस्मानी को जी ट्वेंटी के सदस्य देशों के साथ आसन पर बिठाया प्रधान मंत्री मोदी ने भी गले लगा कर अफरीकी संग के अध्यक्ष को जी ट्वेंटी में सामिल होने पर बधाय दी है बताओर अध्यक्ष पीएम ने जैसे ही से पारित किया अफरीकन यूनियन के हेड अजाली उसमानी ने पीएम मोदी को गले लगा लिया अफ्रिकन यूनियन को G20 में सामिल करने के लिए चीन और यूरोपियन यूनियन ने भी भारत का समर्थन किया है इसके साथ ही PM मोदी ने कहा है कि कोरोना के बाद विश्व में विश्वास का संकट पैदा हो गया है यूकरेन यूध ने संकट को और गहरा कर दिया है जब हम कोरोना को हरा सकते हैं तो आपसी चर्चा से विश्वास के संकट को भी दूर कर सकते हैं ये सभी के साथ मिलकर चलने का समय है प्रधान मंतरी ने कहा आज हम जिस जगह इकठा हुए हैं यहां कुछ किलोमीटर दूर धाई हजार साल पुराना अस्तंब है इस पर प्राकिर्त भाजा में लिखा है कि मानवता का कल्यान सदैव सुरिश्चित किया जाए धाई हजार साल पहले भारत की धरती ने ये संदेश पूरी दुनिया को दिया था 21 सदी का ये समय पूरी दुनिया को नई दिसा देने वाला है नमस्कार, आपचारिक कारवाई शुरू करने से पहले, हम सभी की और से, कुछ देर पहले, मौरोकों में आये भूकम से प्रभावित लोगों के प्रती, मैं अपने हार्दिक समवेदना प्रगट करना चाहता हूँ हम प्रार्थना करते हैं कि सभी इंजड लोग श्रीग्र स्वस्त हो, इस कठीन समय में पूरा विश्व समुदाय मौरोकों के साथ है और हम उन्हें हर संभव सहायता पहुँचाने के लिए तयार है Your Highnesses, Excellencies, G20 के President के तौर पर भारत आप सभी का हार्दिक स्वागत करता है इस समय जिस स्थान पर हम एकत्रित है यहां से कुछी किलोमेटर के फासले पर लगभग धाई हजार साल पुराना एक स्थम्ब लगा हुआ है इस तंब पर प्राक्रित भाषा में लिखा है हेवं लोकसा हित मुखेती अथ यम नातिसु हेवं अर्थात मानव ताका कल्यान और सुख सदेव सुनिश्चित किया जाए दाए हजार साल पहले भारत की भूमी ने यह संदेश पूरे विश्व को दिया था आईए इस संदेश को याद कर इस जी ट्वेंटी समीट का हम आरंब करें 21 सदी का यह समय पूरी दुनिया को नई दिशा दिखाने वाला और नई दिशा देने वाला एक महत्वपुन समय है यह वो समय है जब बर्सों पुरानी चुनोतियां हमसे नए समाधान मांग रही है और इसलिए हमें human centric approach के साथ अपने हर दाईत्व को निभाते हुए ही आगे बढ़ना है फ्रेंक्स कोविड 19 के बाद विश्व में एक बहुत बड़ा संकट विश्वास के अभाव का आया है युद्ध ने इस trust deficit को और गहरा किया है जब हम कोविड को हरा सकते हैं तो हम आपसी विश्वास पर आये इस संकट पर भी विजय प्राप्त कर सकते हैं आज G20 के प्रसिडेंट के तोर पर भारत पूरी दुनिया का आवान करता है कि हम मिलकर सबसे पहले इस global trust deficit को एक विश्वास एक भरोसे में बदले यह हम सभी के साथ मिलकर चलने का समय हैं और इसलिए सब का साथ सब का विकास सब का विश्वास सब का प्रयास का मंत्र हम सभी के लिए एक पत्ध प्रदर्शक बन सकता है बैश्विक अर्थिववस्ता में उथल पुथल हो नौर्थ और साउथ का डिवाइड हो इस्ट और वेश्ट की दुरी हो फूल फ्यूल और फर्टिलाइजर का मेनेजमेंट हो टेरिजम और साइबर सिकुरिटी हो हेल्थ एनरजी और वोटर सिकुरिटी हो वर्तमान के साथ ही आने वाली पीजियों के लिए हमें इन चुनावतियों के ठोज समाधान के तरफ बढ़नाई होगा फ्रेंक्स भारत की जी ट्वेंटी प्रसिडेंसी देश के भीतर और देश के बाहर इंक्लूजन का सबका साथ का प्रतिक बन गई है भारत में ये पीपर्स जी ट्वेंटी बन गया करणों भारतिये इस से जुड़े देश के साथ से ज्यादा शहरों में दोसों से ज्यादा अधिक बैठके हुई सबका साथ की भावना से ही भारत ने प्रस्ताव रखा था कि अफ्रिकन यूनियन को जी ट्वेंटी की स्थाई सदस्यता दी जाए मेरा विश्वाथ है कि इस प्रस्ताव पर हम सब की सहमती है आप सब की सहमती से आगे की कारवाई सुरू करने से पहले मैं अफ्रिकन यूनियन के अध्यक्ष को जी ट्वेंटी के स्थाई सदस्यता के रूप में अपना स्थान ग्रहन करने के लिए आमंत्रिक करता हूँ एक्षी एक्सलिंटी अफिकन यूनियन क्यों है एहम आईए जान लेते हैं अफिकन यूनियन के सदस्य देशों की संख्या पच्पन है और इन में एक दसमलो तीन अरब जन संख्या निवास करती है 2050 तक इस जन संख्या के दोगनी होने का अनुमान है ऐसे में इतने बड़े समू को G20 में सामिल करने की मांग लंबे समय से हो रही थी वैस्विक भूरादनिती में अफरिकन यूनियन की एहमियत लगातार बढ़ रही है जिसके चलते दुनिया के बड़े देश लगातार अफरिका में निवेश कर अपनी पकड़ बनाने की कोसिस कर रहे हैं चीन अफरिका का सबसे वड़ा ब्यपारिक साज़दार है तो रूस अफरिका का सबसे वड़ा हतियार निरियातक है खारी देश अफरिका में सबसे वड़े निवेसक है वही तुर्किये का सबसे वड़ा सैन अड़ा सोमालिया में है इसराइल और इरान भी अफरीका में अपना पहुँच बढ़ा रहे हैं यही वज़ा है कि G20 में अफरीकन यूनियन को सामिल करने की मांग स्वभाविक थी प्राकिर्तिक संसाधनों के मामले में अफरीकी देश सबसे संपन्न है और जलवायू परिवर्तन के सबसे जादा प्रभावी देशों में भी अफरीकी देश सामिल है अफरीकी देश कांगो में ही दुनिया के कुल कोबाल्ट का आधा हिस्सा मौजूद है लीथियम आयन की बैटरियों में कोबाल्ट बेहद जरूरी तत्व है ऐसे में कह सकते हैं कि जब दुनिया में इलेक्ट्रिक वाहनों पर निर्भरता लगातार बढ़ रही है तो अफरीकी देश बेहद एहम हो जाते हैं जी-20 का गठन बैस्विक अर्थ विवस्था को अस्थिर रखने और उसे बहतर करने के लिए किया गया था इसके चलते भी अफरीकन यूनियन की एहमियत है कर्ज की समस्या से निपटने में भी अफरीकी यूनियन को जी-20 में सामिल करना जरूरी है देश-दुनिया समेथ बिहार और जर्खन की तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हुमारे चैनल दर्स निउस को सब्सक्राइब कर लें और अगर ये वीडियो आप फेस्बूक पर देखने हैं तो हमारे पेच को लाइक और फॉलो करना न भूलें धन्यवाद